VLEs, कृपया ध्यान दे, विशेश स्रूप से DGPay और Mini Bank Point VLEs यदि पिछले 3 वर्षों के लिए आयकर रिटर्न दाखिल नहीं किया जाता है तो Section 194N के तहट TDS Cash Withdrawals पर लागू होता है Non-ITR Filets के लिए 20 लाग से अधिक Cash Withdrawals पर 2% TDS 1 करोड के अधिक Cash Withdrawals पर 5% TDS Income Tax Filets के लिए 1 करोड तक कोई TDS नहीं 1 करोड से अधिक Cash Withdrawals के लिए TDS मात्र 2% इस Section के तहट काटे गए TDS को आयकर रिटर्न दाखिल करते समय refund के रूप में दावा किया जा सकता है 1 करोड तक इस Section के तहट TDS कटावती से बचने के लिए यह उचित्तिती से पहले आयकर रिटर्न दाखिल करने का सुझाओ दिया गया है आप आने वाले वर्षों में मिनी बैंक पॉइंट या डिची पे उपभुक करता हो सकते हैं इसलिए Tax Genius सभी VLEs को डिजिटल सेवा पोर्टल के माध्यम से अपना आयकर रिटर्न दाखिल करने का सुझाओ देते हैं एक बार फिर आपको याद दिला दें 30 सितंबर 2020, Assessment Year 2019 और 2020 के ITR फाइलिंग तथा पिछले वर्षों के ITR डेटा के E-Verification के लिए पूर्वतिती है अपना बहु मुल्य समय देने के लिए आपका धन्यवाद और Tax Genius की और से इस संदेश को सभी VLE को प्रसारित करने का अनुरोध है